आठ वर्षी ये बच्ची के साथ दुशकर्म करने वाला आरोपी गिरफतार उत्तर प्रदेश के जिला मुरादाबाद मानसिक रूप से विक्षिफ्ट आठ वर्षी ये बच्ची के साथ दुशकर्म करने वाले आरोपी को मुड़ा पांडे ठाना पुलिस ने गिरफतार कर एक बड़ी सफलता हासिल की है SP City अमित कुमार आनंद ने पुलिस लाइन में प्रेस वारता कर घटना का खुलासा करते हुए बताया कि जन्पद के मुणापांडे थाना चेत्र के गाउं भधासना में रहने वाले एक ग्रामीन की मानसिक रूप से विक्षिप्ट आठ वर्षी ये बच्ची 22 दिसंबर को अचानक घर से निकल गई थी जिसकी काफी तलाश की गई बच्ची उसी दिन ठाना चेत्र के ही हवाई पट्टी पर बने हेली पैड के निकट खून वा मिट्टी से सनी हालत में मिली थी बच्ची को उप्चार के लिए जिलाच एक साले ले जाया गया था जहां उसकी स्थिती नाजुक होने के कारण मेडिकल सेंटर मेरट रैफर कर दिया गया था जहां पर एक महीने तक बच्ची का उप्चार चला इस मामले में मुझा पांडे थानक पुलिस ने मुकत्मा दर्जकार मामले की चान्बिन शुरू कर दी थी पांडे थाना फुलिस में आट वर्ची के साथ दुश्कर्म करने वाले आरोपी भदासना गाउ में रहने वाले सत्यपाल उर्फ किन्नू फुत्र धर्मपाल सिंग को गिरफतार किया है स्पी सिटी ने प्रेस वारता के दोरान बताया कि सत्यभान एक नशेडी किसम का युवक है जो चोरी छीपे इस प्रकार महीलाओं के साथ घटना का प्रयास पूर्व में भी करता रहा है सत्यभान ने आठ वर्षी बच्ची के साथ दुषकर्म की घटना को अंजाम दिया था मूड़ापांडे थाना पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर एक बड़ी सखलता हासिल की है ये 22 दिसमबर 2019 को एक आठ वर्षी मांसिक रूप से विक्षिप्थ बालिका जो थाना मूड़ा पांडे में थी उसके साथ दुषकर्म की घटना होई थी और उसके दुषकर्म के बाद उस बालिका को मेरट में हायर सेंटर में रैफर कर दिया गया था ये केस बहुत ही चैलेंजिंग इसलिए था क्योंकि मांसिक रूप से विक्षिप्थ होने के कारण ये बालिका एक्यूस्ट के बारे में कोई भी सुराग नहीं दे पा रही थी और इसके बाद स्स्पी सरक्रियन रदेशन में एक टीम का गठन किया गया इस केस में चाइल्स पेशलिष्ट काउंसलर को भी इनवाल किया कि जाज जादा एक्यूस्ट के बारे में जानकारी मिल सके बट क्यूंकि बालिका की हालत ऐसी थी कि वह जादा बता नहीं पारी थ थे हमने पूरे गाओं में चानबीन करी जितने भी लोग संदिक मिले सब के बारे में तैकिकात करी और उसी में हमें गाओं में रहने वाले एक व्यक्ति सत्यवान उर्फ किन्नू के बारे में पता चला उसके पूर्व में भी इसी तरह महिलाओं के साथ गलत काम करने के इतिय और जब इससे कड़ाई से पूस्ताज करी गई तो इसने अपने गुना को कबूल किया है और अन्य साक्षिय भी इसके खिलाफ उपलब्द हुए इसमें थाना मुड़ा पांडे ने बहुत ही अच्छा काम करते हुए यह जो बहुत ही डिफिकल्ड केस था इसमें अभ्यूक् यह आरोपी गाओ में ही रहता है और वहीं पर ट्रैक्टर और छोटा मोटा द्यारी का काम करता है